हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बथुए का एक बहुत ही ख़ास तरीके का रायता। जी हाँ, सर्दियों में बथुआ बहुत अच्छे से मिलता है और बहुत ही हेल्दी भी होता है और गर्म तासीर का होता है, तो दही के साथ इसका आप जब रायता बनाए ना, बहुत ही टेस्टी बनता है और हेल्दी भी होता है। तो देखिए इस तरह से हमने बथुआ लिया हुआ है, जिनकी कि हमने ना पत्ती पत्ती तोड़ तोड़ ली हैं, डंडियाँ नहीं तोड़ेंगे। और फिर हम इनको अच्छे से धुल करके हम इनको कुकर में तीन सीटी लगा करके अच्छे से आप बॉईल कर लीजिए। देखिए मैंने कुकर में तीन सीटी लगा के बॉईल कर लिया और फिर ना इसको हम मिक्सर जार में डाल करके हम इसको पीस लेना है। इसको ना हमें एक बार लगातार नहीं पीसना है, धीमे धीमे करके पीसना है। और साथ ही इसमें एक हरी मिर्ची हमने डाल दी है और फिर इसको जो है ना बंद करके इसको पल्स मोड में आप चलाइए, जिससे कि ना ये थोड़ा सा दरदरा सा रहेगा, बहुत ही चिकना नहीं होगा। साथ ही हमने यहाँ पे ले लिया हुआ है 500 ग्राम दही, इसको भी हम अच्छे से फेंट लेते हैं दही को, जिससे एकदम चिकना सा स्मूथ सा इसका पेस्ट हम बना लेते हैं दही का। इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे पानी, तो इसको थोड़ा सा हम पतला कर लेंगे। और ये देखिए बथुआ जो हमारा ये है, ये हमने पीस लिया अच्छे से और सारे ही बथुए को हम धीमे धीमे करके इसमें मिक्स कर देंगे। तो इसका जो कलर आता है वो बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आता है। इस रायते को ना पराठे के साथ, दाल राइस के साथ, किसी के साथ भी खाइए तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और सर्दियों में अगर इसे हम खाते हैं ना तो हमें ना जैसे कहते हैं ना कि दही ठंडा होता है, तो बथुए को मिलाने से दही की ये प्रॉपर्टी भी ख़त्म हो जाती है और बथुए का रायता खाने में हमें बहुत ही हेल्दी रायता मिलता है एक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, साथ ही हम इसमें डालेंगे ना थोड़ा सा ये भुना हुआ जीरे का पाउडर है, तो थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और साथ ही थोड़ा सा डालेंगे वाइट वाला नमक। इन सारी चीज़ों को हमें कर देना है अच्छे से मिक्स। फ्रेंड्स, अगर आपको ये बथुए की रायते की रेसिपी अच्छी लग रही हो तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप Mere Channel को लाइक करें, शेयर करें और Subscribe करें। ये देखिए कितना अच्छा सा इसका कलर आया है, सारा हमने बथुआ इसमें मिला दिया। लगभग मैंने उसमें जो है ना दो मुट्ठी के करीब बथुआ लिया हुआ था आधा लीटर दही में। अब देखिए साथ ही ये जो दिवाली होती है ना, जो हम दिवाली में यूज करते हैं जलाने में, इसको मैंने अच्छे से धुल लिया है और इसको जो है ना हम खूब अच्छे से इसको हम गर्म कर लेंगे और इससे हम लगाएंगे अपने रायते में तड़का। तो देखिए ये गर्म होकर के एकदम लाल हो गई है, काली सी ऐसे खूब अच्छे से। फिर गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा सरसों का तेल। थोड़ा सा सरसों का तेल डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे अब आधा चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग। बस इन्हीं चीज़ से आपको इसमें तड़का लगाना है और कोई चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी अब हमें क्या करना है कि इसको ना गैस की फ्लेम को हम थोड़ा सा जलाएंगे, बहुत धीमी से ऑन कर लीजिए, जिससे ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन जाएं।
तो जीरा अच्छे से चटक जाए और साथ ही अच्छे से इसमें हींग भी भुन जाए। और इस स्टेज पर इसको अपना इस तरह से किसी चमचे से पकड़ करके जो है ना तुरंत ही जो हमने बथुआ का रायता तैयार किया है ना उसमें आप डाल दें और साथ ही एक हाथ में ढक्कन लिए रहें, जिससे कि इसको जल्दी से बंद कर दें। जितना भी इसका स्मोकी वाला फ्लेवर होगा ना वो सारा हमारे रायते में आ जाएगा। ये देखिए, तो बथुए का रायता तड़के के साथ बन करके है तैयार। तो फ्रेंड्स, कितना अच्छा लग रहा है ना, कलर भी अच्छा है आप और टेस्टी भी है। तो आप इसे ज़रूर बनाएं और आप बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में, आप ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.